Good morning and welcome to ambitiousbaba.com. We are back with our static GK की क्लास। तो आज हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश के बारे में। मैं आपको बता दूं कि अगर लास्ट वीक आपने कुछ भी मिस किया है तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। लास्ट वीक हमने राजस्थान के बारे में पढ़ाया था। ओके, मूविंग ऑन, तो चलिए बढ़ते हैं। पहले आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश का ये मैप है, तो जानेंगे कि मध्य प्रदेश के नेबर्स कौन-कौन से हैं। नॉर्थ ईस्ट में मध्य प्रदेश का neighbour is Uttar Pradesh, south east में है छत्तीसगढ़। मैं आपको बताती हूँ, चलिए मध्य प्रदेश पहले, मध्य प्रदेश और जिसे अभी छत्तीसगढ़ कहा जाता है वो पहले दोनों एक ही स्टेट्स थे, लेकिन फर्स्ट नवंबर 2000 में मध्य प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास हुआ और उसके तहत मध्य प्रदेश का विभाजन हो गया into Madhya Pradesh and Chhattisgarh. Okay, तो जो उसका साउथ ईस्ट बॉर्डर है पहले वो मध्य प्रदेश का ही हिस्सा था, बट अब वो छत्तीसगढ़ भी हो गया है। मूविंग ऑन, साउथ में है महाराष्ट्र, साउथ वेस्ट में है गुजरात और नॉर्थ वेस्ट में है राजस्थान। मैं आपको वापस बता देती हूँ, लास्ट वीक हमने राजस्थान के बारे में पढ़ा था लास्ट संडे, तो आप जा करके वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। ऑल्सो मैं आपको बताती हूँ कि जो मध्य प्रदेश की लोकेशन है इन द इंडियन मैप वो बी, बिल्कुल बीच में है, ऑलमोस्ट बीच में है, इसीलिए उसे हार्टलैंड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। तो चलिए जानते हैं कुछ मध्य प्रदेश के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। ओके, तो एरिया वाइज जो लार्जेस्ट स्टेट है पहले नंबर पे है राजस्थान और दूसरे नंबर पर आता है Madhya Pradesh in terms of area. Independence के बाद पहले मध्य प्रदेश का कैपिटल हुआ था नागपुर में, लेकिन 1956 में जब मध्य प्रदेश स्टेट रीऑर्गेनाइज हो गया था तब नागपुर से कैपिटल शिफ्ट कर गया था टू भोपाल। तो भोपाल है उसका नया कैपिटल। ऑल्सो मैं आपको बता दूं जो कमर्शियल कैपिटल है मध्य प्रदेश का वो है इंदौर। Uh, तीसरा फैक्ट है जो खजुराहो मॉन्यूमेंट्स है are an epitome of breathtaking sculptures and elegance. वो अपने स्कल्पचर्स और एलिगेंस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। It is also a world heritage site. Okay, जो भीमबेटका केव्स है जिसमें 600 केव्स का एक कलेक्शन है, उसे माना जाता है कि वो ओल्डेस्ट केव कलेक्शन है इंडिया की, वो भी एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है। पांचवा फैक्ट, जो उज्जैन है, जो city of Ujjain is known as the city of temples because उसमें बहुत ज़्यादा पॉपुलर टेम्पल्स हैं उज्जैन में। मैं आपको बताती हूँ, जो ज्योतिर्लिंग होते हैं भगवान शिव के, वो दो ज्योतिर्लिंग उज्जैन में हैं। One is Omkareshwar and other is Mahakaleshwar. अगर आप कभी गए हैं तो आपको पता होगा कि महाकालेश्वर की भस्म आरती बहुत ज़्यादा फेमस है। मॉर्निंग चार बजे जो होती है सुबह, वो बहुत ज़्यादा फेमस है। तो सिटी ऑफ उज्जैन अपने टेम्पल्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। ओके, मूविंग ऑन। जो बांधवगढ़ जो है वो बहुत सारे वहाँ पे ना वाइल्ड लाइफ क्रीचर्स और सॉरी वहाँ पे बहुत ज़्यादा वाइल्ड लाइफ क्रीचर्स है, वो बहुत ज़्यादा फेमस है। कुछ कुछ वहाँ पे है जो बाकी जगह नहीं जल्दी से देखे जाते हैं, वो है वाइट टाइगर्स। वहाँ पे बहुत ही अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार के you know birds, mammals, butterflies, reptiles ये सब दिए जाते हैं। पहले के जो राजा थे उनका one of the famous spots था बांधवगढ़, बिकॉज यहाँ पे इतने वैरायटी के जानवर मिलते थे। मैं आपको बता दूं बांधवगढ़ के बारे में उसका एक माइथोलॉजिकल सिग्निफिकेंस ये भी है कि ऐसा कहा जाता है कि भगवान श्री राम ने अपने छोटे भाई लक्ष्मण को ये बांधवगढ़ दिया था। तो इसका हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस मैं यहाँ पे लिख दूँ, एक तरीके का आप गिफ्ट समझ लीजिए कि उन्होंने भगवान राम ने अपने छोटे भाई लक्ष्मण जी को दिया था। Madhya Pradesh में इंडिया के सबसे ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन है। मैं आपको बताती हूँ Madhya Pradesh के लगभग जो तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसमें 50% ऑफ द पॉपुलेशन है इंडिया की, ऑफ द ट्राइबल्स. उन ज़िलों के बारे में बात करते हैं, एक का नाम है दुआर, जबुआ एंड मंडेला। इसमें लगभग 50% ऑफ द ट्राइबल पॉपुलेशन है और इंडिया में सबसे ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन है Madhya Pradesh में। तो दूसरा और आठवां नंबर फैक्ट जानते हैं, जो भेदाघाट है वहाँ का जो मार्बल रॉक्स है वो भी बहुत ज़्यादा फेमस है, जो जबलपुर शहर के पास है, और वहाँ का एक धुआंधार फॉल्स भी बहुत फेमस है। ये सब टूरिस्ट स्पॉट्स है फेमस, वहाँ से दूर दूर से लोग आते हैं इन सबको देखने के लिए। और MP में बहुत सारे बुद्धिस्ट स्टूपा है, सबसे ज़्यादा फेमस जो है वो है सांची स्टूपा, जो कि सांची टाउन में है, और ये जो राजा अशोक है उन्होंने बनाया था अपने टाइम में। तो चलिए कुछ और मैं आपको फैक्ट्स बताती हूँ Madhya Pradesh के बारे में अपार्ट फ्रॉम these. Okay, India का ओनली जो वाटर कार्निवल होता है वो Madhya Pradesh के हवंतिया आइलैंड में होता है, जिसे जल महोत्सव कहा जाता है। तो इंडिया का एकमात्र जो जल महोत्सव है वो Madhya Pradesh में होता है। जो Madhya Pradesh का कमर्शियल कैपिटल है इंदौर, उसे फोर टाइम्स सिलेक्ट किया गया है as the cleanest city of India. तो ये बहुत बड़ी बात है। पहले बहुत ज़्यादा डर्टी हुआ करता था पाँच छः सालों के पहले, बट नई नई स्कीम्स लाके Madhya Pradesh ने इंदौर को बना दिया है as one of the cleanest cities in India.
और मैं आपको बताती हूँ, आपने रुडयार्ड किपलिंग का जंगल बुक के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। तो उन्होंने जो अपनी इंस्पिरेशन है वो डिराइव की थी मध्य प्रदेश के कान्हा नेशनल पार्क और पेंच टाइगर रिजर्व से। तो उनकी इंस्पिरेशन रही है ये मोगली जंगल बुक के बारे में तो आप सभी ने सुना है। और अभी अभी मध्य प्रदेश ने one of a kind schemes लेके आई हैं जो बहुत ज़्यादा सराही जा रही है all India. One is FIR आपके द्वार, इसमें आपको नहीं जाना पड़ता है, पुलिस आपके घर आके आपकी एफआईआर दर्ज करेगी। एंड एक था चरण पादुका, ये इंदौर से स्टार्ट हुआ था, जो माइग्रेंट से अपने अपने घर जा रहे थे ड्यू टू लॉकडाउन, उन्हें ज़्यादा तकलीफ नहीं हो तो उन्हें जूते और चप्पल प्रोवाइड किए जा रहे थे by the government of Madhya Pradesh. तो ये बहुत ज़्यादा प्रेज किया गया था ये दो उनकी जो स्कीम्स थी हाल ही में। मैं आपको बताती हूँ, मध्य प्रदेश ने बहुत सारे फेमस लोगों को जन्म दिया है, उनमें से हैं Chandrashekhar Azad, he was a very famous freedom fighter. और गायक में कैलाश सॉरी किशोर कुमार और लता मंगेशकर भी मध्य प्रदेश से बिलोंग करते थे। और जो क्रिकेटर है Mansoor Ali Khan Pataudi, he was also from Madhya Pradesh. Okay, तो चलिए मूविंग ऑन, तो चलिए बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में कुछ। ओके, मध्य प्रदेश का कैपिटल हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, भोपाल। उनके जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। मैं आपको बता दूं, हाल ही में मध्य प्रदेश के फर्स्ट सीएम का डेथ हुआ था उनतीस तारीख को, जिनका नाम है अमित जोगी। हमने हमारी करंट अफेयर्स में भी ये पढ़ाया है, दोबारा मैं आपको रिपीट कर देती हूँ। Amit Jogi was the first CM of Madhya Pradesh और उनका हाल ही में उनतीस तारीख को निधन हो गया था। मूविंग ऑन, जो गवर्नर है उनका नाम है लालजी टंडन। मध्य प्रदेश का निर्माण हुआ था फर्स्ट नवंबर 1956 और फर्स्ट फर्स्ट नवंबर 2000 में मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ था with MP and Chhattisgarh. Area wise second number पे आता है, इसकी एरिया है तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन square kilometre after Rajasthan. Population में पाँचवें नंबर पर है मध्य प्रदेश, इसकी पॉपुलेशन is सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ। जो डेंसिटी है इसकी वो है two forty square per square kilometre. Literacy rate Madhya Pradesh का है sixty nine point three two percent. Sex ratio Madhya Pradesh का है थाउजेंड मेल्स पे नाइन थर्टी वन फीमेल्स, बावन ज़िले हैं। और जो मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस का नाम है Ajay Kumar Mittal. Okay, moving on, तो चलिए पॉलिटिक्स के बारे में बात की जाए। लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा में 231 सीटें हैं मध्य प्रदेश की। लोअर हाउस यानी कि लोकसभा में 29 सीट्स हैं और अपर हाउस में 11 सीटें हैं। मैं आपको बता दूं, आप ये पिक्चर देख के समझ रहे होंगे कि हाल ही में कमलनाथ जी ने रिजाइन कर दिया था from as the chief minister of Madhya Pradesh on twenty March 2020।
जब 22 अदर कांग्रेस एमएलएज ने रिज़ाइन कर दिया था तो उनका फ्लोर टेस्ट होने से पहले कमलनाथ ने रिज़ाइन कर दिया, अपना रेजिग्नेशन उन्होंने गवर्नर को सबमिट कर दिया था। और उसके बाद शिवराज सिंह चौहान वापस बने chief minister of Madhya Pradesh. तो ये उनकी पॉलिटिक्स में एक बहुत ज़्यादा चेंज आया था, सडनली पॉलिटिकल अनरेस्ट चल रहा था कई टाइम से, लेकिन पन-, सिर्फ मात्र पंद्रह महीने के टेन्योर के बाद उन्हें रिज़ाइन करना पड़ा। मैं आपको बता दूं, अ, वो शिवराज सिंह चौहान को हरा के कमलनाथ बने थे एज दी सीएम। 2018 दिसंबर में उन्होंने शपथ ली थी एज दी चीफ मिनिस्टर और उसके बाद 2020 में उन्हें रिज़ाइन करना पड़ा। तो चलिए मूविंग ऑन, स्टेट सिंबल्स के बारे में बात की जाए। I think there is an issue, ये यूपी नहीं है, ये MP है, शायद लिखने में मिस्टेक हुआ होगा। एनीवे, जो मध्य प्रदेश का स्टेट एनिमल है उसका नाम है बारहसिंगा, जिसे इंग्लिश में स्वैम्प डियर भी कहा जाता है। जो वहाँ की बर्ड है उसका नाम है पैराडाइज फ्लाई कैचर, और जो वहाँ का स्टेट ट्री है वो है बनियान। उसका जो साइंटिफिक नेम है इज फीकस बेंगालेनस। ओके, और ये स्टेट सिंबल, स्टेट सिंबल है मध्य प्रदेश का, देख सकते हैं आप। मैं आपको बताती हूँ जो मध्य प्रदेश टूरिज्म है उसका एक बहुत ही फेमस टैगलाइन है जिसका नाम है हार्टलैंड ऑफ इंडिया। इसीलिए कहा जाता है बिकॉज वो करीब करीब सेंटर में है इंडिया के। ओके, और ये आप देख सकते हैं हमारी Static GK की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़, ये आप हमारे वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं test dot ambitiousbaba dot com. यहाँ पे आपको टेन मॉक्स मिलेंगे इसमें, जिसमें ईच में हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे, आपको आंसर्स मिलेंगे विथ आंसर्स रहेंगे, और मतलब टोटल हज़ार एम सी क्यूज़ आप पढ़ सकते हैं उसमें, और आई मीन सॉरी अपीयर कर सकते हैं वो, और this you can access through app and website twenty four seven. आप इसे परचेज कर सकते हैं हमारी website test dot ambitiousbaba dot com पे, और ये सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है। तो चलिए मूविंग ऑन, कई सारी झीलें हैं मध्य प्रदेश में, तो चलिए जानते हैं उसके बारे में। Bhoj wetland, lower lake, Moti lake, Sarangpani lake, Shahpura lake, Tawa reservoir और अपर लेक। तो ये कई सारी झीलें हैं मध्य प्रदेश में। ओके, कई सारी नदियां भी हैं जैसे बेटवा, चंबल, धसन, केन, माही, नर्मदा, पर्वती, सोन, तापी, टोंस, वैनगंगा और वर्धा। तो ये कई सारी रिवर्स हैं मध्य प्रदेश की। और बांध जो है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। गांधी सागर बांध है जो कि चंबल नदी पे है। तवा रिजर्वेयर है जो कि <clears throat> सॉरी तवा जो डैम है वो तवा रिजर्वेयर पे है, और इंदिरा सागर डैम है वो है नर्मदा नदी पर। तो चलिए बढ़ते हैं आगे।
वहाँ पर सिर्फ एक ही स्टेडियम है जिसका नाम है होलकर क्रिकेट स्टेडियम। जो त्यौहार मध्य प्रदेश में कई सारे मनाए जाते हैं वो है खजुराहो डांस फेस्टिवल, पंचमढ़ी उत्सव, लोकरंग फेस्टिवल, भागोड़िया हाट फेस्टिवल, मलवा उत्सव और तानसेन संगीत समारोह। तो ये कई सारे लगभग छः फेस्टिवल्स, छः सात फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं मध्य प्रदेश में काफ़ी धूमधाम से। और यहाँ का जो लोक नृत्य है वो है तेरतली, जवारा, मटकी डांस, फूलपत्ती डांस, गिरदा डांस और मांच। ओके, मूविंग ऑन, तो चलिए बात करेंगे कौन कौन से पावर प्लांट्स हैं मध्य प्रदेश में। तो पहले बात करेंगे थर्मल पावर प्लांट्स की। कई सारे थर्मल पावर प्लांट्स हैं जैसे कि Vindhyachal thermal power station, Satpura thermal power plant, Sanjay Gandhi thermal power plant, Singaji super thermal power project और Amarkantak thermal power plant. Okay, moving on, तो चलिए न्यूक्लियर यानी कि परमाणु ऊर्जा संयंत्र खाली एक है जिसका नाम है चूतका न्यूक्लियर पावर प्लांट। और जो सोलर पावर प्लांट है वो दो है वहाँ पे, one is Tata power solar और एक है वेल्सपन सोलर MP. ओके, तो ये हो गई कि वहाँ पे क्या क्या थर्मल पावर प्लांट्स है, क्या क्या न्यूक्लियर प्लांट्स है, सोलर पावर प्लांट्स है, ये सब ये सारी डिटेल्स मैंने आपको बता दी। चलिए बात करते हैं नेशनल पार्क्स की। मध्य प्रदेश में कई सारे, मध्य प्रदेश आप बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा फेमस है अपने नेशनल पार्क्स और सैंक्चुरीज़ के लिए। तो लगभग नौ नेशनल पार्क्स है, तो हम बात करेंगे उनके बारे में। वन is बंद, सबसे टॉप पे आता है बंधवगढ़ नेशनल पार्क, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि भगवान श्री राम ने अपने छोटे भाई को दिया था। कान्हा टाइगर रिजर्व भी बहुत ज़्यादा फेमस है। माधव नेशनल पार्क है वहाँ पर, Mandla plant fossils national park है, पन्ना नेशनल पार्क है। मैं आपको बता दूं पन्ना नेशनल पार्क जो पन्ना जो जगह है वहाँ का वो बहुत ज़्यादा अपने नेशनल पार्क के अलावा डायमंड माइंस के लिए जानी जाती है। पन्ना का डायमंड माइन बहुत ज़्यादा फेमस है। पेंच नेशनल पार्क है। इस ये एक मात्र ऐसी जगह थी out of the two places, ये एक ऐसी जगह थी जहाँ पर रुडयार्ड किपलिंग ने इंस्पिरेशन डिराइव की थी apart from Kanha national park and Pench tiger reserve. तो ये दो तीन जगह से उन्होंने अपनी इंस्पिरेशन डिराइव की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। संजय नेशनल पार्क है वहाँ पर, सतपुरा नेशनल पार्क है और वन विहार नेशनल पार्क है। तो ये कई सारे नेशनल पार्क हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। अब बात करेंगे हम वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज के बारे में।
तो आप देख सकते हैं लगभग 22 वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज हैं, जैसे एक है Bagdara wildlife sanctuary, Bori wildlife sanctuary, Gandhi Sagar sanctuary, Ghatigaon wildlife sanctuary, Ken gharial sanctuary, gharial मैं आपको बता दूं क्रोकोडाइल को कहा जाता है, Kheoni wildlife sanctuary, national Chambal gharial wildlife sanctuary, Nauradehi wildlife sanctuary. तो ये कई सारी यहाँ पे you know national sanctuaries वगैरह है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। मैं आपके लिए कुछ कुछ और रिपीट कर दे रही हूँ, जैसे Kuno wildlife sanctuary, Pench wild Pench national park यहाँ पर है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है, ओरछा वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है, गनगांव एक मिनी वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है, रातापानी टाइगर रिजर्व है, शैलाना वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है, सरदारपुर वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है, सिंघोरी वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है, सोन घरियाल वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है और वीर वीरांगना दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है। तो लगभग 22 वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज और टाइगर रिजर्व्स हैं यहाँ पे। बहुत कुछ है, बहुत ज़्यादा फेमस है वाइल्ड लाइफ के लिए, बहुत तरह तरह की पक्षी वगैरह यहाँ पर देखे जाते हैं। ऑल्सो तो चलिए कुछ कुछ चीज़ें हमने आपको नहीं बताई थी, मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा मिनरल्स मध्य प्रदेश में होता है वो है कोल एंड आयरन ओर। और मध्य प्रदेश अपनी मध्य प्रदेश का एक छोटा सा टाउन है चंदेरी, वो बहुत ज़्यादा फेमस है चंदेरी साड़ियों के लिए। तो ये कुछ डिटेल्स थी मध्य प्रदेश के बारे में। आई होप शायद आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, और आज की क्लास का जो पीडीएफ है वो आपको उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर उसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने रेफरेंस के लिए। प्लीज़ डोंट फॉरगेट कि हम हर संडे आपके लिए एक स्टेट कवर करते हैं जिसमें उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको बताते हैं। ओके, मूविंग ऑन, तो देखिए हमने आपको ऑलरेडी बता दिया हमारे Static GK की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के बारे में। और अपार्ट फ्रॉम दिस हमने लॉन्च किया है Bank एंड इंश्योरेंस का ईयरली मॉक टेस्ट जिसमें 300 प्लस टोटल टेस्ट होंगे। ये भी आप हमारी वेबसाइट test dot ambitiousbaba dot com पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं और वहाँ पर परचेज कर सकते हैं। इसमें क्या क्या फीचर्स मैं आपको बताती हूँ। 300 प्लस तो टोटल टेस्ट मिलेंगे विथ डिटेल्ड सोल्यूशंस। और अनलाइक जो हमारी Static GK में जो सिर्फ इंग्लिश में है, ये हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। इसकी वैलिडिटी है इकतीस जैन 2021 और परचेज करने के बाद आप इसे हमारी वेब और ऐप दोनों पर एक्सेस कर सकते हैं twenty seven twenty four seven. Okay, moving on, आप प्लीज़ हमसे हमारे you know Instagram channel पे जुड़िए जिसका नाम है डेली करंट अफेयर्स। यहाँ पे आपको हमारे एग्जाम्स रिलेटेड, हमारे पोस्ट रिलेटेड और जितने भी बाकी सारी इन्फॉर्मेशन है हमारी पढ़ाई वगैरह को लेके वो आपको यहाँ पर अपडेट होते रहेंगे along with the current affairs. तो आपको ये सब डिटेल्स यहाँ पर एक जगह पर मिल जाएगी, आपको बार बार अलग अलग वेबसाइट को देखने की ज़रूरत नहीं है, उन सबसे रिलेटेड भी सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो प्लीज़ आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिए। मूविंग ऑन, हमने रिसेंटली हमारा एक ऐप है करंट अफेयर्स का, वो लॉन्च किया है on the Google Play Store. आप वहाँ जाकर उसे चेकआउट कीजिए और उसे डाउनलोड कीजिए। जो हम करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं उसके अलावा रेगुलरली वहाँ पर करंट अफेयर्स अपलोड होते हैं। हम तो खाली आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो इंपॉर्टेंट है वो शेयर करते हैं, वो पढ़ाते हैं, बट उसके अलावा बाकी सारे करंट अफेयर्स भी आपको वहाँ पर उस ऐप पे मिल जाएंगे। डेली एंड मंथली क्विजेज हैं आपके लिए, आप अपनी knowledge from time to time test कर सकते हैं एंड चेक कर सकते हैं आप कितने प्रिपेयर्ड हैं। ऑल्सो मैं आपको बता दूं, ये जो क्विजेज हैं यहाँ पे सिर्फ आंसर्स नहीं रहेंगे, उसके एक्सप्लेनेशंस भी नीचे दिए हुए रहेंगे। ऑल्सो गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जितने भी अलर्ट्स हैं वो आपको यहीं मिल जाएंगे। आपको हर एक गवर्नमेंट you know website जाकर चेक करने की ज़रूरत नहीं है। जो वैकेंसीज वगैरह आ रही हैं उससे लेके क्या-क्या न्यूज़ है, किसके किसके रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए, सारे कुछ जॉब रिलेटेड जितने भी अलर्ट्स हैं वो आपको सब इस वेबसाइट पे मिल जाएंगे। तो thank you friends, that's all for today, have a good day.